इस वीडियो लेक्चर में हम लोग देखेंगे कि हम स्टरड प्रो में कैसे टाइम हिस्ट्री आनलेसिस कर सकते हैं यह तरीके का डायनमिक अनलेसिस होता है हमने इड़ में भी सीखा था इसको कैसे करता है इसके लिए हम एक एक ग्राउंड मोशन डाटा चाहिए होता है एक चाहिए होती है जिसके अंदर हमारे पास acceleration की values होती है with respect to time तो मेरे पास अभी हालफ़ला ये एक फाइल है EQ data करके ये by default सब you can say stud pro के साथ आती है जो कि stud pro के additions से सब के साथ ये कही ने कही आती है फिर भी मैं इसका link और इसका जो path है वो आपको description में दे दूँगा तो आप वहां से फाइल ले लिजेगा it's totally free वो उसे के साथ ही आती है stud के साथ ही तो left hand side में जो है वो हमारे पास इसके times चल रहे है second में और बागी right hand side में इसका acceleration है तो कहने का मतलब यह है कि हम इस फाइल को use करेंगे इस फाइल के को ही use करके हम हमारा ground motion का जो acceleration का जो डाटा है वो input करेंगे और हम response देखेंगे structure का कैसा होता है यह हर earthquake का अलग-अलग होता है आप अलग-अलग जगह के अनुसार वहां के earthquake का जो पुराना डाटा है आप ले सकते हो उनके लिए भी मैं लिंक नीचे डाल दूगा क्योंकि पिछली बार जब लेक्चर किया था तो उसमें कुशिंस बहुत आये थे कि सर आप हमें बताईए कि हम ground motion डाटा का से ले सकते हैं तो वह आप वो सब पर सकते हैं सब्सक्राइब करना है जाते हैं चोटा सा कोई भी फाइल बना देते हैं तो कोई भी इस फाइल को उसी पाथ में सेव किया जहां मेरा ग्राउंड मोशन का डाटा पड़ा है मतलब जो ग्राउंड मोशन की जो टेक्स फाइल है यह उसी फोल्डर में होनी चाहिए जिस फोल्डर में आप आपके प्रोजेक को सेव करें तो अब प्रोजेक का मेरा पात देखलो डेक्स्टॉप में टाइम स्ट्री अनलिसेज और वहीं पर मैंने यह गाउंड मोशन का डाटा वैल्यू भी मैंने यही रखिए हुई है उसकी फाइल भी मैंने यही रखिए हुई एक जड़ी होने ज़रूरी है ठीके तो यह हो गया अनलेटिकल मॉडल मेट्रिक यूनिट है और मैं इसको क्रिएट करते हुए तो मेरा सामने एक बार के लिए मेरा स्ट्ट प्रो रैडी हो गया हम छोटा से बनाएंगे ज्यादा मैं परिशान करने जी सब्सक्राइब कर दूंगा मैं यहां से मैं फ्रेम मोडल में जाके बेफ्री मिला के जाके लटसे मैं फाइव लेता हूं मेरे बिल्डिंग की एक ही रखता हूं हाइट्लेट से में टोटल में फूर स्टोरी ले लेता हूं और त्री यह अप्लाय करता हूं ऐसी बिल्डिंग बन जाएगी इसको मर्ज मॉडल विच्ट परो कर दूंगा आपके केस पर बिल्डी कर लगो सकती है तो इसक को में लेता हूं कोई ब्लाइब करेंगे एक एक सपोर्ट कर देंगे हम लोग सपोर को पकड़के रखेंगे के एक तरेंगे का फ्रेंट से दिखोंगोifornia से जाओं मैं जाओंगा सब्सक्रिका Hahn सब्सक्राइब करेंगे अब यहां पर जो चीज आती उसके बारे में हम लोग देते हैं इंटिग्रेशन टाइम स्टेप मतलब कितने कितने टाइम स्टेप पे आप चाहते हो कि आपका जो मॉडल है वो इसे एनलाइज करें तो अगर आपका डाटा फाइल देखोगे तो उसमें आप देखोगे आपके पास हर 0.02 सेकंड पर एक्सलिरेशन आप जितना फाइन करने जाओ कि उतना फाइन आपको मिलेगा जितना ज्यादा कम टाइम रखो कि आप उसे साब से मूग करेगा तो आप तको देखना है कि आप कैसे रिजल्ट्स चाते हो उसके बेसिस पर आप इस वैल्यू को चेंज कर सकते हो लेट से मैं 0.002 पी रहा हूं ठीके तरीके से नाम ह जाते हैं इस साइन एक्सक्राइब करूंगा और एक्स्टेंशन के साथ में लिखूंगा ठीके वह टेक्स्ट फाइल है तो लिखना पड़ेगा तो पीछी मेरे पास यहां पर आड होगे नाव डिफाइन पारामेटर में जाएंगे यहां पे टाइम स्टेप है टाइम स्ट जो है वह एकवर लेन होगा डैंपिंग मेरे स्रक्चर की 0.05 यहां था अरावली टाइम मतलब यह होता है कि कौन से टाइम के बाद में आपको लोड लगाने चालू करने है जो हम लोड लगाएंगे वो इतने टाइम के बाद चालू करने है ठीक है तो लेट से इसमें आप है मतला अब इसमें इसमें ब्लोड है से जाले दाले है bay default में ने डाल के इसको और डường करे इसे मेरे पास किली करोँा अब गाजै यहां एक टैंड ले ने लीड़े चाहिं सो लेते हैं। इसको नाम देता हूँ दिएल एड़ कर देता हूँ एक लाइव लोड ले लेता हूँ फिलेना पड़ेगा सेसमिक टेगरी के अंडर तो मैं इसको लिख देता हूँ डायच जी एकkelnे मैं एक सम्लिफाइज और और डी प्रॉसेस आपके स्ट्रक्टर के के समें हो सकता है give बहुत सारी चीजे़ उसको रहने वाव देट में लगा धिया है स porch falar स्टैन्नाइब एपड़ाइब प्लोर याई इडा याद करंगा और यहां पर फ्लोर लोड एड़ करोंग एड़ कर पुरेट लोड के बारे ने पिछले से बताया जूला वाला जो वह आप आके देख लीज़ेगे अवा तो इसमें मिनिममम मैं जीरो रखका described मेरी जो बिलिंग के हाइट है 12 मीटर वाय रेंज डाल रहे हैं वाय रेंज में मेरे क्या है 12 मिटर क्लोज इसको असाइन करने की ज़रूरत नहीं यह खुद बहुत ही बन जाता है डायव लेवे वह सर्साहं के लिए लगा है आपके केसे में हो सकता है अब डायमिक में आपको क्या करना है जैसे हमने क्या प्रॉस्पम्टर में भी कि आता है था की स्ट्रक्चर का सेलफ ये जोगा वहरी डारेक्शन के साथ आपको एक करना वाइक अंदर भी एड़ करना और जट पॉजिटिव के साथ के लिए आपने जितने भी फोर्सेज यहां ऊपर दिया है डाइड लोड में वह सबके सब फोर्सेज आपके डाइनमिक में भी लगेंगे पॉजिटिव वैल्यू के साथ में ठीक है क्यों का तो मैं यहीं पे इसमें फ्लोर लोड पर आ जाओंगा पॉजिटिव में फाइफ कर दूँगा रेंज मेरी वहीं रहेगी बार ग्लोबल एक्स में एक बर ग्लोबल एक ब्लोबल जैड आप देख सकते हो जो ब्लू वाले हैं डाइग्राम्स वो उसकी डारेक्शन बना रहा दार 열ंब के बाद आपको लोड देखना एक्जांबल के लिए में टूट ले ले लेता हूं थ्री वी ले सकता हो जिसोगी रिक्षिन हो गया डारेक्शन एक्स डारेक्शन में उसको पुश करें वाली सकता है यह तो हमने क्या क्या कर दिया हमने टाइंस के कर दी हमने से ताइम के बाद आपको लोड देखना एक्जाम्बल के लिए मैं two ले लेता हूँ थ्री भी ले सकता हूं कुछ भी ले सकता हूं ड़ाइड़ेशन हो गया डारेक्शन एक्स डारेक्शन में उसको पुश करेगा पूर्स इसको फोर्स को एंप्रिफाय करने वाली बात है डे यह सिंपल सा कर लेता हूं तो मैं क्या करूंगा इदर ले लेता हूं वन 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 के अंदर ही एक पार एक करते हैं एक होगया एक हो जाएगा डियल प्लस एलल माइनस डिया लेने हैं तो आप सारे की सारे अपने इंडियन स्टंडर कोड के अनुखसार लीजेगा यहां पर माइनस वन कर दूगा डियाइड कर दूगा सिंपली आप यहां देख सकते हमारा डियल प्लस प्लस डिय एक तो पॉजिटिव में सब प्लस हो गए और एक दो डियल और पॉज यह लोट कॉंबिनेशन भी हमारे घंड रिट होगा तो लूट का सारे काम हों कि हमारे पास आपको आपके स्ट्रक्चर में भी सारे लोट डालने हैं जितना ज्यादा बड़ा इनलेसिस होगा टाइम लगे तो आपको ज्यादा ध्यान भी रखना पड़ेगा चीज होगा ठ परफोर्म एनलेसिस कर देते हैं अब हमको अनलेसिस का डाट भी देखना है एधैस मौड शेप सब्गेरा वो सब कितनी फ्रक्वेंसिव रहेगी वो सब तो अब यहां उपर पोस्ट थेख सब्सक्क्राइब हो गई होगा साथ-सात मना आउट फाइल में ऑनलेसिस की result भी कर देते हैं तो यह करेगा दन विल चेक कि क्या-क्या रिजल्ट्स आते हैं और कैसे कैसे आते हैं करोगे तो आपको देखने को मिलेगा कि यहां पर सबसे फर्स तो इन्होंने फ्रिक्वेंसिस केल्कुलेट कर लिए छे मोड शेप से उनके लिए आप मोड शेप को कटाफ भी कर सकते हों मतला चाहो कि मैं पर्टिकुलर इतनी मोड चाहता हूं तो वह भी आप कर सकते हूं वह फ्रिक्वेंसिस इतनी है मरब पास इतने हैं मॉडल मास पाटिस्पेशन फेक्टर जो है हमारे पास वह सारे के सारे आगे अच्छे के लिए जितना भी एडिव परसें नाइडिफाइफ परसें और सो ओन टाइम स्टेप्स जो यूज़ किया जिरो पन जरो जरो यहां से आपके joint displacement चालो होंगे जितने भी आपके displacements है joint और ध्यान रखना loads हमारे पास कितने थे हमारे पास 1,2,3,4,5 load cases एक dead load, दूसरा live load, 3rd हमारे पास that is EQ, 4th combination और 5th भी combination तो आप उसके नुसार जब भी इसका joint displacement देखना है तो depending on the number of joint, जितने number of joint होंगे उतनी बड़ी number forces देख सकते हो, हमें mainly combination भी देखने होंगे, that is 4 and 5th वाले जो हैं उसमें हमको देखना होगा, तो आप यहां से यह सारी चीज़े देख सकते हो, इसको close करते हैं, post processing mode में जाते हैं, post processing mode में let's say मैं सिर्फ और सिर्फ हमारे combinations ही लेता हूं, इसको apply करके okay कर देता हूं, हम post processing mode म आजांगे, यहां पर हम लोग top में dynamics में जा सकते हैं, dynamics में जाके आप यह आपके देख सकते हैं, mode 1, 2, 3, इसमें आपको अलग-अलग, you can say, deform values, deform shape दिखेगी, हर एक चीज में कैसे-कैसे deform हो है, यह एक time step है, आप हर एक time के अंदर देख सकते हो, कितना deform होगा है, क्या होगा सारी के सारी चीजिए, यहां से आप deflection आएं वो भी देख सकते हैं, जासे में deflection पर क्लिक कर रहा हूं, तो मेरी image कुछ जादा ही bend हो रही है, वो scale की वज़े से हो रही है, यहां उपर scale में जाके आप displacement में scale को set करके ना, 0.1, let's rate करके देखते हैं, apply करके, तो आप अलग- आप में layout में जाओगे, यहां acceleration में जाओगे, तो आपको आपके हर एक node का acceleration मिल सकते हैं, जैसे मैंने इस पर click क्या है, यह बोल रहा, did you know that you can view the average of the time stream value for entire floor, एक पूरे floor के लिए भी आप क्या कर सकते हैं, average value भी देख सकते हो, अगर आप भी define करना चाहते हो, तो इसमें बता हो, यहां, और फिर यहां, ठीक है, हो गया, इनको मैं कर देता हूँ, associate, ठीक है, तो एक top floor नाम का पुरा का पूरा मेरे एक group बन गया, तो जब मैं top floor पे click करूँगा, तो right hand side में आप देख सकते हो, ऊपर ही उपर मेरे पास क्या आ रहा, एक times to acceleration का graph आ रहा है, कि 1.45 meter per second square का पर्टिक्लर किसी node के लिए भी देखना चाहता है, तो इस node पे आप click कर सकते हो, तो right hand side में diagram उसे आप से हमारे update हो जाएंगे, तो यह से 1.29, आप उससे अपनी values देख सकते हो, ना, similarly, यहीं पे आप अगर layout में जाओगे, तो हमार पास displacement layouts पी आप उसमें भी click कर सकते हो, औ और same वैसे ही आप आपके values देख सकते हो, हर एक चीज के लिए, तो यह एक simple सा तरीका था, you can say, एक approach थी, जिसमें आप time stream analysis कर सकते हो, और आपका building का देख सकते हो, कि कैसा exploration generate होरे nodes पे, क्या उनका displacement रहरा हो, और वो सारे भी सारी चीज़े, so that's it for this video, I hope you like the video, अगर कोई भी question हो, आप पूछ लेजेगा, मैं सारे जो link से description में देना हुआ, ताकि आप लोगों के लिए चीज़ी हो जाए, okay then, चलो, bye bye, take care